Hello there, a very warm welcome to Just Speak English. Again आज हम लोग एक नए फ्रेम्स के साथ डिस्कस करने वाले हैं बहुत ही प्यारे सेंटेंसेस। सो देखते हैं कि आज हमारे पास ये कौन से नए फ्रेम हैं। अभी तक हमने सिंस या फॉर को देखा था PresentPerfect Continuous के फॉर्म में, लाइक like, कोई काम हो रहा है बट पर्टिकुलर टाइम के साथ में, जैसे कि कुछ घंटों से हो रहा है या पिछले एक साल से हो रहा है या बचपन से हो रहा है। मतलब क्या है, कॉन्टिन्यूस वाले जो सेंटेंसेस बेसिकली टाइम के साथ अटैच्ड थे, ऐसे ही सेंटेंसेस हम आज देखेंगे, बट उनका प्रेजेंट फॉर्म नहीं, पास्ट फॉर्म, बिकॉज प्रेजेंट हम ऑलरेडी डिस्कस कर चुके हैं। पास्ट में क्या होता है, आई हैड बीन डूइंग, मतलब मैं कर रही थी, सिंस या फॉर, जो भी चीज़ें आपको लाइक टाइम मेंशन करना है उसके अकॉर्डिंग। अगर आपका ड्यूरेशन है लाइक एक घंटा, एक साल, कुछ साल, तो हम फॉर का यूज़ करेंगे। अगर आपका ड्यूरेशन ना हो कि एक पॉइंट ऑफ टाइम है, जैसे कि सुबह से या कल रात से या फिर कह सकते हो आप बचपन से, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, सिंस का यूज़ करेंगे। चलिए देखते हैं कैसे। पहला सेंटेंस हम लेते हैं कि आप कुछ मिनट से ये वीडियो देख रहे थे। So I can say you were, you had, you had been watching, you had been watching this video, this video for few minutes, few minutes. That means आप कुछ मिनट से ये वीडियो देख रहे थे। अनदर वन इज मैं सुबह से पढ़ा रही थी। सो, मैं सुबह से पढ़ा रही थी। That means I had been teaching, I had been teaching. अब सुबह से क्या है हमारा पॉइंट ऑफ टाइम है, राइट? तो यहाँ पे हम क्या यूज करेंगे, since. I had been teaching since morning. Next one like वह बचपन से डांस कर रही है। मतलब यहाँ पे हमने सेंटेंसेस लिया था, पास्ट परफेक्ट है, तो हम इसको कैसे चेंज कर देंगे, वह बचपन से डांस कर रही थी। So here we will say she had been, had been. अगर कर रही है करना है तो ये हैव हो जाएगा जो प्रेजेंट में आ जाता है, बट अभी हम पास्ट को देखेंगे। She had been dancing since her childhood.
इन सेंटेंसेस को कैसे समझ सकते हो आप? से जब भी आपको फील हो कि आप टाइम के साथ में कॉन्टिन्यूस वाले सेंटेंसेस बोल रहे हो, जैसे कि सुबह से कर रही थी या फिर कल से कर रही थी, एक साल से कर रही थी, सो ये सारे एक्शंस क्या हैं, देख रही थी, एक घंटे से यूट्यूब देख रही थी या फिर दो घंटे से वो अपना काम कर रही थी, ऐसे एक्शंस हमारे आ जाते हैं PastPerfect Continuous में। मतलब I had been plus I N G forms यहाँ पे हम लेंगे, वर्ब की फोर्थ फॉर्म लेंगे। I hope this is clear. इसको अगर नेगेटिव बनाना है तो हमें क्या करना है? नेगेटिव बनाने के लिए एज आई टोल्ड यू, हम यहाँ पे फर्स्ट हेल्पिंग वर्ब के बाद नॉट लगा देते हैं। तो क्या मैं इनको नेगेटिव यहीं पे इजीली कन्वर्ट कर सकती हूँ? बिल्कुल कर सकती हूँ। See, you had not been, मैं नॉट यहीं पे ऐड कर दे रही हूँ। You had not been watching this video for few minutes, आप कुछ मिनट से ये वीडियो नहीं देख रहे थे। I had not, again had first verb है हमारी helping verb, so I had not been teaching since morning, मैं सुबह से नहीं पढ़ा रही थी। She had not been dancing, वह बचपन से डांस नहीं कर रही थी। I hope this is clear. अगर ये क्लियर है तो हम इनके इंट्रोगेटिव्स भी देख लेते हैं। इंट्रोगेटिव्स क्या होते हैं? अभी तक मैं जितने भी आपको इंट्रोगेटिव बता रही हूँ गाइज, वो जस्ट शॉर्ट वाले हैं आपके, येस या नो आंसर वाले हैं। अभी क्या और कब और कैसे और कहाँ वाले क्वेश्चंस अभी तक हमने डिस्कस नहीं किए हैं। तो पहला हम देख लेते हैं इंट्रोगेटिव क्या है हमारा। हेल्पिंग वर्ब उठ के सब्जेक्ट से पहले, राइट, क्वाइट सिंपल। जैसे कि मैं क्या मैं सुबह से पढ़ा रही हूँ या पढ़ा रही थी, sorry, so I will say had I, right, had I been teaching, क्या मैं सुबह से पढ़ा रही थी। Had I been teaching since morning, since morning. इसी का एक ले लेते हैं, क्या वह बचपन से गाना गा रही थी या डांस कर रही थी। So had she, had she been singing, singing since her childhood, since her childhood.
इसी तरह से हम और भी वर्ब्स ले लेते हैं। लाइक like, क्या आप दो घंटे से वीडियो देख रहे थे? Had you been watching this video for two hours so इसी तरह के फ्रेम्स आप इजीली इस PastPerfectContinuous के थ्रू बहुत आसानी से समझ सकते हो, ट्रांसलेट कर सकते हो, बोल सकते हो। And I hope guys you like this video. If you like this, then don't forget to hit the bell icon there and subscribe the channel. Thank you so much guys for watching this video.